साथियों, 18 से 25 वर्ष की आयू ऐसी होती है, जब किसी का भी जीवन बहुत से बदलावों का साक्षी बनता है। इनी बदलावों के बीच आप सभी को एक और जिम्मेदारी साथ साथ निभानी है। ये जिम्मेदारी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में भागीदारी की है। ये शुरुवात बहुत ही अलग है। वोटल लिस्ट में नाम रजिस्टर होते ही। अब आप देश के डेमोक्रेटिक प्रोसेस का सबसे महतोपुण हिस्सा बन गए है। मेरे युवासातियों, आप सभी के लिए ये टाइम पिरियर्ड, ये काल चक्र दो वजों से बहुत एहम है। एक, आप सभी ऐसे समय में वोटर बने हैं जब भारत का अमरित काल शुरू हुआ है। और दूसरा, कल 26 जन्वरी को देश अपना 75 गनतिंत्र दिवस मनाएगा। अगले 25 साल आपके लिए भी और भारत के लिए भी दोनों के लिए बहुत ही महत्वपुड है। आपको अगले 25 साल अपना और भारत दोनों का भविशत तय करना है। इन 25 वर्सों में आप कई बार अपने मताधिकार का प्रयोक करेंगे। ऐसे में जीले, प्रदेश और देश के स्तर पर होने वाले सारे चुनावों में आपकी जिम्मेदारी सबसे बड़ी होगी। आज जब देश 2047 तक विशित भारत बनने के लक्ष पर काम कर रहा है। तो आपका वोट ये तै करेगा कि भारत की दिशा क्या होगी। जिस तरह, याद रखें दोस्तों, जिस तरह 1947 से 25 साल पहले भारत के नवजमानों पर देश को स्वकंत्र कराने का दारो मदार था। उसी तरह, 2047 के पहले के इन 25 सालों में आप पर विशित भारत के निर्बयान की जिम्मेदारी है। हमारे बीच जब भी स्वतंत्रता सेरानियों का नाम आता है, तो उनमें से अनेकों लोग ऐसे होते हैं, जिनकी उम्र 18 से 25 साल के बीच ही थी। उनके नाम आज भी इतिहास के पन्नों में स्वरन अक्षोरों में लिखे जाते हैं। आपके सामने भी एक ऐसा ही मौका है, विक्सित भारत के अमरित काल की गाता में, आपका नाम स्वरनाक्षोरों में कैसे लिखा जाए, ये आपको तै करना है। अगले कुछ सालों में हम स्पेस, डिफेंस, मैनुफेक्टरिंग, टेक्नालोजी, इनोवेशन और ऐसे कई सेक्टर्स में कहां पहुचेंगे ये सब आप पर निरबर होगा। हमारी गती, हमारी दिशा, हमारी एप्रोच कैसी होगी, ये सब आप तै करेंगे। और इसका एक बड़ा माध्यम मतदान ही होगा। बविश्य के भारत में आपके लिए संभावनाय कैसी होगी। इसकी जिम्मेदारी उन लोगों पर होगी, जो इस कालखन में देश की व्यवस्ता समालेंगे। ऐसे में उन लोगों का सही चुनाव हो। ये जिम्मेदारी आप नवजवान मतदाताओं पर है। आपके लिए जरूरी है कि अगले भारत का भाग्य उजवल बनाने के लिए वोड दे। इसलिए याद रखिएगा आपका एक वोड और देश के विकास की दिशां दोनों आपस में जुड़े हुए हैं। आपका एक वोड भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थे ववस्ता बनाएगा। आपका एक वोड भारत में एक स्थीर और बड़े बहुमत वाली सरकार लाएगा। आपका एक वोड भारत में तेज रिफॉर्म को उसकी गती को और तेज गती देगा। आपका एक वोड भारत में डिजिटल क्रांती को और उर्जा देगा। आपका एक वोड पहलिये भारतिय को अपने दम पर अंतरिश में पहुचाएगा। आपका एक वोड अंतरिश में भारत का पहला स्पेस स्टेशन स्थापित करवाएगा। आपका एक वोड भारत में पहला पैसेंजर एरक्राप बनवायेगा। आपका एक वोड दुनिया में भारत के साख और बढ़ाएगा। इसलिए आपके एक वोट में बहुत बड़ी ताकत है